सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप laptop या कंप्यूटर में जो है कि ek ek Karke multiple files को सिलेक्ट करना चाहते हो तो कैसे सिलेक्ट कर सकते हो, ये आज के इस वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पर फोटो, वीडियो, फाइल्स जो भी है वो सब आप इस तरीके से सिलेक्ट कर पाओगे। तो कैसे करना है, सबसे पहले यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ। आपको अपने जो कि laptop के कीबोर्ड या कंप्यूटर के कीबोर्ड में देखना है, यहाँ पर आपको ये बटन ज़रूर देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर पहला एक कंट्रोल बटन आपको दिख रहा होगा, ठीक है, और एक यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ए वाला, और यहाँ पर आपको शिफ्ट बटन दिख रहा होगा, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिए। जैसे कि आपका ये कीबोर्ड हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे कि इसको मैं मिनिमाइज़ कर लेता हूँ। अब मैं यहाँ पर आ जाता हूँ फाइल्स के अंदर, यहाँ जहाँ पर हमें इनको सिलेक्ट करना है। अभी जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मेरी सारी फ़ोटो और वीडियोज़ इसके अंदर हैं। अब अगर मैं इन सभी को एक साथ सिलेक्ट करना चाहता हूँ तो ऐसे में मैं क्या करूँगा, यहाँ पर कंट्रोल प्लस ए दबा दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर जो है कि मेरी ये सारी वीडियो फ़ोटोज़ जो है ये सारी सिलेक्ट हो जाएंगी। जैसे कि आप देख सकते हो उनतीस आइटम सिलेक्ट हो चुके हैं अभी इस समय, ठीक है। ट्वेंटी नाइन आइटम जो सिलेक्ट हो रखे हैं मेरे। अब मान लीजिए इसमें से ये जो एप्लीकेशन है एंड्रॉयड स्टूडियो, इसको मान लीजिए मुझे सिलेक्ट नहीं करना है, तो ऐसे में आप यहाँ पर कंट्रोल प्रेस करके फिर आप माउस से इसको अनसेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर ये अनसेलेक्ट हो चुका है। और अगर आप इसको दोबारा से सिलेक्ट करना चाहते हो तो फिर से आपको कंट्रोल बटन जो है उसको प्रेस करना है और फिर माउस में राइट क्लिक करना और ये आपका फिर से सिलेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है कि आप multiple file select कर सकते हो। और मान लीजिए यहाँ पर बीच से ही मान लीजिए सिर्फ ये वाला जो एक वीडियो है इसको सिलेक्ट करना है और इसको सिलेक्ट करना है, बीच वाला छोड़ना और कोई हमें नहीं सिलेक्ट करना, सिर्फ दो यहाँ पर हमें वीडियो सिलेक्ट करनी है। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, कंट्रोल बटन को प्रेस करेंगे और माउस से आपको राइट क्लिक करना है और उसके बाद जो जो आपको वीडियो, फोटो या फिर फाइल जिस जिसको आपको सिलेक्ट करना है बीच बीच से इस तरीके से आप उन सभी को सिलेक्ट कर पाओगे। सिलेक्ट करने के बाद अभी आप देखोगे यहाँ पर जो कि सेवन आइटम्स हमारे सिलेक्ट हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप जो अपने laptop या कंप्यूटर में multiple फाइल्स एक साथ इस तरीके से मतलब ek ek Karke आप सिलेक्ट कर सकते हो। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको कुछ पूछना है मेरे से तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम का जो आईडी है वो उमेश कुमार अंडरस्कोर तिरानवे उन्नीस है, आप मुझे इंस्टा पर मैसेज कर सकते हो।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आप मेरे से कुछ सवाल पूछना चाहते हो तो यहाँ पर आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो इस तरीके से। और अगर आप इसी तरीके की वीडियोस आगे भी देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस जरूर करें। और अगर आप मेरे से कोई सवाल पूछना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। मेरे जो इंस्टाग्राम का यूज़र नेम है वो है, आप देख सकते हो यहाँ पर उमेश कुमार अंडरस्कोर तिरानवे उन्नीस है, तो आप इस यूज़र नेम पर आप मुझे मैसेज भेज सकते हो।